मौसम की मार और बीमारी की वजह से खरीफ फसलों को काफ़ी नुकसान हुआ है, जिससे किसान मायूस हैं। लेकिन मार्केट में इस समय चल रहे कपास और धान के भाव किसानों को राहत देने वाले हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि आगामी दिनों में भी भाव में बढ़ोतरी रहेगी और तेजी आने की संभावना है। वहीं मार्केट में कपास की फसल के भाव दस हजार रुपये से ज्यादा हैं। पिछले साल गुलाबी सुंडी की वजह से किसानों का कपास की फसल से मोहभंग हुआ, जिसके चलते इस साल जींद जिले में कपास का रकबा पैंसठ हजार हेक्टेयर से घटकर चौंतीस हजार हेक्टेयर रह गया। जुलाई में हुई ज़्यादा बारिश के कारण कपास की फसल को काफ़ी नुकसान पहुंचा है, जिसके कारण हजारों एकड़ फसल खराब हो गई और बहुत से किसानों ने कपास की फसल की जुताई कर धान की रोपाई कर दी। हालांकि जो कपास की फसल बची हुई है उसमें भी पौधे की ग्रोथ अच्छी नहीं बताई जा रही और फल फूल भी कम है, जिससे कपास का उत्पादन कम रहने का अनुमान है। कम उत्पादन से होने वाले घाटे की भरपाई अच्छा भाव दिला सकता है, जिससे कपास उत्पादक किसानों को कुछ राहत मिलेगी। जींद जिले में डेढ़ लाख हेक्टेयर से ज्यादा में धान की फसल है। इसमें सबसे ज्यादा बासमती धान ग्यारह इक्कीस की रोपाई हुई है। इन दिनों बासमती ग्यारह इक्कीस धान का भाव मार्केट में पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल है, जबकि पिछले साल के सीजन में ग्यारह इक्कीस धान चार हजार रुपये प्रति क्विंटल पर बिका था। वहीं पंद्रह सौ नौ धान अठतीस सौ के भाव बिक रही है। हालांकि हरियाणा के किसानों की नई धान की फसल मंडियों में पहुंचना शुरू नहीं हुई। कुछ जिलों में उत्तर प्रदेश से धान की फसल आ रही है। व्यापारियों का कहना है कि इस बार धान और कपास के भाव अच्छे रहने की पूरी संभावना है। गुलाबी सुंडी के कारण इस बार कपास का रकबा घटा है। वहीं बासमती धान की मांग यूरोपीय देशों से बढ़ती दिखाई दी है। इसी वजह से भाव में तेजी है और जिसके आगे भी बरकरार रहने के आसार हैं। Bureau report, market times TV.